त्योहार आते ही हम सभी के घरों में मिठाइयाँ तो बनती ही हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिल्कुल बाजार जैसी Kaju Pista Roll mithai, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है और समय भी कम लगता है। और इस मिठाई को बनाने के लिए ना तो हम मावे का यूज करेंगे ना ही घी का। तो बिल्कुल बाजार वाली महंगी महंगी मिठाइयाँ आप अपने घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। और एक कप काजू में आप एक किलो काजू रोल बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक कप काजू। अगर आप इस काजू को वजन से देखेंगे तो ये करीब 200 ग्राम होगा। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरीके का बड़े साइज का काजू लिया है। अगर आप यहाँ पे चाहें तो काजू टुकड़ा भी ले सकते हैं। काजू टुकड़ा आपको किसी भी सुपरमार्केट या किराने की दुकान में आसानी से मिल जाता है और इसके मुकाबले उसका प्राइस भी थोड़ा कम होता है। तो आपके पास जो भी हो आप उससे इसे बना सकते हैं। अब हम इस सारे काजू को एक मिक्सिंग जार में डालेंगे। मैं यहाँ पे एक कप काजू ले रही हूँ। आप जितनी भी मिठाई बनाना चाहते हैं सारी चीज़ें आप उसके हिसाब से लें। मिक्सी का ढक्कन लगा देंगे और मिक्सी को बंद और चालू करके इसे पीस कर तैयार कर लेंगे। यहाँ पे आपको काजू को बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, बिल्कुल इस तरीके का दरदरा पाउडर आप बनाकर तैयार करें। अगर आप इसे मिक्सी लगातार चलाकर पीसेंगे तो इसमें से ऑयल रिलीज होने लगता है और वो अच्छी तरीके से पिसता भी नहीं है। तो इस पाउडर को हम साइड में रख देंगे। अब हम रखेंगे गैस के ऊपर एक पैन और इस पैन में हम डालेंगे आधा कप से थोड़ा ज़्यादा चीनी। चीनी हम यहाँ पे इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि अभी हम इसमें थोड़ी सी चीज़ें और डालने वाले हैं जिससे कि ये काफ़ी मीठा हो जाएगा। अब हमने जितना चीनी लिया था उसका आधा हम इसमें डालेंगे पानी। इस तरीके से लगातार चलाते हुए हम चीनी को पिघला लेंगे। मार्केट में बहुत सारी अलग-अलग वैरायटी की मिठाइयाँ मिलती हैं, लेकिन मैं आपको सजेशन दूंगी कि आप त्योहारों पर मिठाइयाँ अपने घर पर ही बनाकर तैयार करें, क्योंकि मुंह के स्वाद के साथ-साथ सेहत भी काफ़ी ज़रूरी होती है। तो बिना मिलावट के बिल्कुल प्योर मिठाइयाँ अपने घर पर ही बनाकर तैयार करें। तो यहाँ पे चीनी भी हमारी अच्छी तरीके से पिघल चुकी है। तो फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो से तीन ड्रॉप्स कार्डमम एसेंस। आप यहाँ पे चाहें तो आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसमें एक तार भी बन रहा है। तो चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। तो एक बार इसे हल्का सा चला देंगे। अब हमने जो काजू पीस कर रखा हुआ है उसे हम इसमें डाल देंगे। अब एक कप काजू में हम इसमें डालेंगे आधा कप मिल्क पाउडर। अगर आप इसे चम्मच से देखेंगे तो ये करीब तीन बड़ा चम्मच है। मिल्क पाउडर डालने से क्या होगा कि जो इसका टेक्सचर है वो बिल्कुल halwai जैसा हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे मिल्क पाउडर इसमें नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसमें सौ ग्राम मावा डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिल्क पाउडर डालने से जो इस रोल की बाइंडिंग है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है, तो इसलिए आप इसमें दो से तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ज़रूर डालें।
हमने यहाँ पे इसमें चीनी थोड़ी सी कम डाली थी क्योंकि मिल्क पाउडर भी काफ़ी मीठा होता है। तो इसे इस तरीके से लगातार चलाते हुए हम इसे पकाएंगे और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये कढ़ाई को ना छोड़ने लगे। यहाँ पे आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम पे कर दें। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो हमारे काजू का डो है वो धीरे-धीरे कढ़ाई को छोड़ने लगा है। यहाँ पे आपको इसमें घी वगैरह डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ड्राई फ्रूट्स में अपना तेल होता है जो कि हल्की सी गर्मी पाने के बाद वो खुद ही रिलीज होने लगता है। और जो हमारा काजू का मिक्सचर है वो अच्छी तरीके से कढ़ाई को छोड़ चुका है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। जब तक हमारा मिक्स ठंडा हो रहा है तब तक हम बना लेते हैं इसके अंदर की स्टफिंग। तो इसके अंदर की स्टफिंग को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया था दो बड़ा चम्मच पिस्ता, जिसे मैंने इस तरीके से दरदरा पीस लिया है। आप चाहें तो इसे बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। मिठास के लिए हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी। स्टफिंग की बाइंडिंग के लिए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच मिल्क पाउडर, दो बूंद हम इसमें डालेंगे green food colour. Food colour डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है। फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे दो बूंद कार्डमम एसेंस। कार्डमम एसेंस यानी कि इलायची एसेंस। अगर आपके पास यहाँ पे इलायची पाउडर है तो आप यहाँ पे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर इसमें डाल सकते हैं। अब हमने यहाँ पे जो काजू का मिक्स बनाकर रखा हुआ है, एक चम्मच उसे हम इसमें डाल देंगे। एक चम्मच हम इसमें दूध डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अंदर की जो स्टफिंग है उसे हम बहुत ज़्यादा गीली नहीं बनाएंगे, तो बिल्कुल इस तरीके का गाढ़ा पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो ये हमारी अंदर की स्टफिंग रेडी हो चुकी है, तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप यहाँ पे थाली या चकले पर भी बेल कर इसे बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बटर पेपर यूज़ करने से इसे रोल करने में काफ़ी आसानी होती है। तो अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप उसे ज़रूर यूज़ करें। काजू का मिक्स भी हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है, तो इसे हम पैन से निकाल लेंगे। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि आपको इसका मिक्सचर बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अगर ये बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया तो ये जमने लगता है। तो इस तरीके से आप बना लें इसकी बड़ी सी एक लोई और इसके ऊपर रखेंगे हम एक दूसरा बटर पेपर। इस तरीके से बटर पेपर लगाने से क्या होगा कि ये बेलन में चिपकेगा नहीं और इसे अच्छी तरीके से बेल लेंगे, जैसे कि हम रोटी को बेलते हैं। तो इस तरीके से आप बटर पेपर को घुमा घुमा कर इसे बेल लें। यहाँ पर बटर पेपर लगाकर बेलने से यही फ़ायदा होता है कि आप इसे अच्छी तरीके से घुमा घुमा कर बेल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़ी सी रोटी को बेल कर तैयार कर लिया है। अब हम ऊपर का बटर पेपर हटा देंगे और आप यहाँ पे इसे देख पा रहे होंगे कि मैंने इसे कितना पतला बेल कर तैयार किया है।
अब हमने जो यहाँ पे अंदर की स्टफिंग बनाई थी उसे हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे और इस तरीके से इसे हथेलियों पर सिलेंडर का शेप दे देंगे। तो इस तरीके से इसे बटर पेपर पे घुमा घुमा कर हम इसे पतला कर लेंगे। इसे हम बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे। तो अंदर की जो स्टफिंग है उसे भी हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब हमने जो यहाँ पे काजू को बेल कर तैयार किया है उसे हम दो हिस्सों में काट लेंगे। अब एक हिस्से में हम इस तरीके से रख देंगे इसकी स्टफिंग। अब हम इसे इस तरीके से बीच से उठाकर इसे रोल करेंगे और इस तरीके से इसे सिलेंडर का शेप दे देंगे। अब वही ट्रिक फॉलो करके हम दूसरे पार्ट को भी रोल कर लेंगे। अब दोनों हाथों की मदद से हम इसे धीरे धीरे रोल करते जाएंगे। यहाँ पे अब हम एक बिछाएंगे बटर पेपर। अब एक रोल को लेकर हम इस तरीके से इसे चारों तरफ से अच्छे से पतला कर लेंगे। जितना आप इसकी थिकनेस मोटी या पतली रखना चाहते हैं आप उसके हिसाब से इसे रोल कर लें। और ये काफ़ी लंबा हो गया है तो इसे हम दो हिस्सों में कट कर लेंगे। और जो ये दूसरा वाला हिस्सा इसे भी हल्का सा पतला कर लेंगे। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो हमारा रोल है बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। और आप इसकी स्टफिंग देख सकते हैं कि ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो सारे रोल को मैंने एक जैसा पतला रोल कर लिया है। आप इसे इस तरीके से भी काट कर सर्व कर सकते हैं। लेकिन इस समय त्योहारों का सीजन चल रहा है और मिठाइयाँ सजी हुई काफ़ी अच्छी लगती हैं। तो इसके ऊपर मैं लगाने वाली हूँ चांदी का वर्क। यहाँ पे आपको चांदी का वर्क असली मिले तो ही आप उसे लगाएं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और अगर आप चांदी का वर्क असली खरीदना चाहते हैं तो मैंने उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां पे जाके उसे परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा दिया है। आप चाहें तो इसे तुरंत काट सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे थोड़ी देर रुक कर काटेंगे तो जिसका पीस है बिल्कुल परफेक्ट निकलेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने पहले काजू रोल के पीस को काट कर तैयार कर लिया है और इसी तरीके से हम बाकी को भी काट कर तैयार कर लेंगे। पीसेस आप अपने हिसाब से पतला, मोटा, छोटा या बड़ा काट सकते हैं। और इस तरीके से आपको काटने पर ही लग रहा होगा कि जो हमारी मिठाई है वो कितनी परफेक्ट बनी है। तो एक कप काजू में मैंने यहाँ पे एक किलो Kaju Pista Roll बनाकर तैयार कर लिया है। और ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी लुकिंग बिल्कुल बाजार से भी ज़्यादा अच्छी दिख रही है और देखने के साथ साथ ये खाने में भी बाजार से ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो इन त्योहारों पर आप बाजार से मिठाई ना लेकर ऐसी नई नई महंगी महंगी मिठाइयाँ अपने घर पर ही बनाकर तैयार करें। और ये काजू रोल की मिठाई इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है कि ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और आप इसे बनाकर महीने पंद्रह दिन तक खा सकते हैं, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होती है। तो इस तरीके से आप अपने घर पर नई नई रेसिपी को बनाकर अपने घर पर अपने परिवार के साथ एंजॉय करें। हाथ धोते रहें, जब भी आप घर से बाहर निकले तो मास्क जरूर पहने। अपनी बारी आने पर वैक्सीन जरूर लें और साथ ही में दो गज की दूरी बनाए रखें। समय थोड़ा सा कठिन है पर बीत जाएगा। अपना और अपनों का ध्यान रखें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।